नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो। दोस्तों, आज मैं आप सभी को शुक्र ग्रह के बहुत ही सरल तीन उपाय बताऊंगा, जिससे आपका शुक्र दोष खत्म हो सके और शुक्र के नकारात्मक प्रभाव कम हो सके और खत्म हो सके। जैसा कि मैंने आप सभी को पिछली वीडियो में बताया था कि अगर Shukra pervat से रेखा निकलकर लाइफ लाइन को काटे तो आगे चल के बहुत दिक्कत परेशानी होती है। तो अगर आपके कुंडली में या आपके किस्मत में शुक्र दोष लिखा हुआ है या शुक्र से आप प्रभावित है तो साफ-साफ हाथ से हैंड रीड करके पता कर लिया जा सकता है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को शुक्र के तीन सरल उपाय बताने के पहले सबसे पहले बता दूं कि शुक्र जब खराब होता है तो लाइफ में क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ताकि आप सभी को और ज़्यादा आसानी हो। सबसे पहले अगर शुक्र खराब हो तो सबसे पहला शादीशुदा ज़िंदगी में बहुत अफेक्ट पड़ता है, मतलब तनाव, झंझट, लड़ाई झगड़ा, शादीशुदा जो दाम्पत्य जीवन होता है ये सही नहीं बैठ पाता। दूसरा ये है कि धन की बहुत हानि होने लगती है, धन में बहुत कमी आन-, आने लगती है। धन का सोर्स, मतलब जो मनी का सोर्स है बहुत अच्छा भले ही बना हो, लेकिन प्रॉब्लम इसमें यह आती है कि वो बच नहीं पाता है। दूसरा, बहुत ज़्यादा तनाव होने लगता है लाइफ में, इंसान बहुत ज़्यादा सोचने लगता है, छोटी-छोटी बातों का बतंगड़ बनाने लगता है। फिर सुंदरता में कमी आती है, बॉडी में बहुत ज़्यादा ही चेंजेस होने लगते हैं, स्किन प्रॉब्लम वगैरह ये सब जो है प्रॉब्लम हो, होता है। सुख सुविधाएं की जितनी भी चीज़ें हैं, लग्जीरियस लाइफ, इसमें बहुत कमी आती है, बहुत नुकसान होता है, चोरी वगैरह, ये सब शुक्र के ही प्रभाव होते हैं। किसी लड़की से नहीं बैठ पाना, ये सब जितने भी ये सब प्रॉब्लम है, ये सब शुक्र दोष में ही आया जाता है और शुक्र के नकारात्मक प्रभावों के कारण ही होता है। तो इसके तीन सरल उपाय बता रहा हूँ। ये उपाय बस आपको एक महीने कम से कम करना है, आपका शुक्र ग्रह जो है सकारात्मक प्रभाव देने लगेगा और आपको जो इफेक्ट है इसका बहुत जल्द ही दिखने लगेगा। सबसे पहले शुक्र ग्रह के वस्तुओं का दान, मतलब जो सफ़ेद वस्तु होती है ये शुक्र ग्रह का कारक माना जाता है, इसीलिए शुक्र से रिलेटेड वस्तुओं का दान करना चाहिए। जैसे जितनी भी सफ़ेद चीज़ें हैं, खासकर चावल हो गया, शक्कर हो गया, या दूध से रिलेटेड कोई भी चीज़, दही, पनीर, खीर वगैरह, ये सब जो चीज़ें हैं गरीबों में दान करनी चाहिए, या फिर जो है खूब अपने तरफ से लोगों को खिलाना चाहिए। चाहे कोई मेहमान आए उनको खिलाइए, या हो सके तो हर शुक्रवार के दिन चावल और शक्कर जो संस्थान हो, होते हैं ये सब, उन सब में दान करिए, नहीं तो गरीबों को दान करिए।
इससे क्या है कि ये नेकी का काम है, इसमें पुण्य मिलेगा, सामने वाला भी जो है प्रसन्न रहेगा, उसकी जो दुआ है सीधे आपको लगेगी और शुक्र भी इससे प्रसन्न, शुक्र जी भी इससे प्रसन्न होंगे और आपको सकारात्मक प्रभाव जल्द ही दिखने लगेगा। दूसरा, शुक्र की वस्तुओं से स्थान, स्नान। देखिए क्या है कि जो काली इलायची होती है ये शुक्र का ही कारक माना जाता है। इसको क्या करना है कि हर शुक्रवार कम से कम चार शुक्रवार आपको गर्म पानी में इसको उब-, उबालना है और जिस पानी से आप नहाने वाले हैं उस पानी में इसको थोड़ा मतलब छान करके पानी उसमें डाल देना है। तो क्या होता है कि शुक्र की वस्तुओं से स्नान करने से ये सब सकारात्मक प्रभाव बहुत जल्दी दिखने लगता है और नहाते वक्त आपको शुक्र मंत्र का जाप भी करना चाहिए और शुक्र देवता को। तीसरा, शुक्र मंत्र का जाप। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। इस मंत्र का जाप आपको नहाते वक्त एक बार करना है जब आप शुक्र देव को ध्यान करते हैं। और हर शुक्रवार के दिन जब भी आप पूजा पर बैठते हैं तो कम से कम 108 बार इस मंत्र का जाप करिए। जब ये हो जाए उसके बाद शुक्र देव की आ-, आराधना करने के बाद आपका जो भी दिक्कत परेशानी है उनके साथ साझा करिए। मात्र ये तीन सरल उपाय आपको एक महीने तक करना है। सकारात्मक प्रभाव आपको खुद ब खुद दिखने लगेगा। जितनी भी ये सब प्रॉब्लम है ये ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे कम होगी और एक समय आएगा कि ख़त्म भी हो जाएगा। तो इ-, इस तीन ये बहुत ही सरल और बहुत ही असरदार उप-, उप-, उपाय हैं। सिर्फ ये तीन करने से आपको बहुत जल्दी और बहुत अच्छा प्रभाव दिखेगा। और भी कोई दिक्कत परेशानी हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और ऐसे ही रोचक जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।